जै माता दी, श्वागत है आप सभी का मेरे वक्ती वावना यूटूब चैनल पर, आज मैं आपको नवरात्रों से सम्मंदे जानकारी दे रहा हूँ, सिबलिंग पर चड़ा करके एक चीज आपको खाले नी हैं, साती माता दुरका के सामने एक चीज चड़ा करके खाले नी है नवरात्रों का जो दिन होता है, ये बहुत बड़ा दिन होता है, नवरात्रों में माता के नो सरूपों की आराधना की जाती है, माता अपने भक्तों की सभी मनुकामनाय पूरी करती है, कुछ चीजों का ध्यान भी रखना होगा, नवरात्री के जो दिन होते हैं, ये लेसन, प्याज, मीट, मास, अंडा, ये सारी चीजे बंद कर दें, नौ दिन, फर देखना, माता कितनी जल्दी प्रसन होते हैं, और इसकंद माता की पूजा, आपको पुत्र धन प्राप्तिक लेकर निये, और माता के नौ सुरूपों की आरादना करते समें, आपको अपनी च खुशियां आपको प्राप्त होंगी, तब बहुत बड़ा योग बनने जा रहा है, इस नवरात्री नौ राशियां बेहदी भागी साले हैं, देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रते दिन माता दुरुगा की पूजा करनी है, पुश्प माता की सामने चड़ाना है, लोंग का जोड़ा माता की सामने चड़ाना है, पान का पत्ता लें, उसको एक बतास रखें, दो लोंग रखें, एक इल्याची रखें माता की सामने अरपन करें, माता को नेविद अरपन करें, साथी केले का फल माता को प्रतिदिन अरपन करना है, केले का जो फल है, माता को प्रतिदिन अर्पन करना है और वहीं बैटकर के माता के सामने की माता मेरा ये नाम है मेरे पती का ये नाम है या पती करने तो पत्री का नाम ले गोतरो चालन करो हमें संतान का सुख परदान करें या हमारी ब्योपार में उन्नेतिनी मिल पार ये कर्ज बढ़ता जा रहा है उ प्रसाद जरूर खाले आपकी मनो कामना पूरी होगी वही सिविलिंग पर चड़ा करके देखो आपने ब्रत रखा है नवरातरी ब्रत रखा है तो आपको क्या करना है सिविलिंग पर भी आपको केले का फल चड़ाना है सिविलिंग का चड़ा हुआ प्रसाद नहीं खाते ले तो मूर्ति के सामने आपको प्रसाथ चड़ाना है केले का फल्क चड़ाना है और साथ ही वहाँ पर ओम नवश्वाय मंतर का जाप करना है वो प्रसाथ आपको जो माता के प्रसाथ के साथ में मिला करके आपको खाले ना है माता पार्वति भगवान सिव आपको आशिरवाद मकर कुम और मीन रासी ये नो रासियां ही जो बहुत ही शुब रहने वाली हैं नो रासी वालों की प्रतिक मनो कामना पूरी होगी और भगवान प्रसंद नो करके आपकी हर मनो कामना पूरी करेंगे वीडियो को शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट में जय मातादी जरूर लेखें